नमस्कार, मैं हूँ आपकी फामिली गुरू जयमदान आप सभी को छोटी दिवाली की धे सारी शुबकामनाई ये दिवाली आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो मैं इश्वर से यही प्रात्ना करूँगी आपके लिए दिवाली पर कुछ खास रेमिडीज, कुछ खास उपाई, कुछ खास दोटके मैं लेकर आती हूँ ताकि आपके साल भर की जो दिक्कत है, प्रब्लम्स है, वो इन दो दिनों में खत्म हो जाएं आज जानते हैं कितनी स्पेशल चीज़ों के बारे में बात करेंगी, आई आपको दिखाते हूँ लक्ष्मी के तर्वार के एक गिन पहले कैसे बनाए छोटी दिवाली, मेरे साथ जानेंगे पूजा कैसे करें ताकि पूरे साल लक्ष्मी की क्रिपा आप पर बनी रहे राश्य की वुताबिक जानेंगे, परिशानिया दूर करने के लिए किस कलर की कपड़े पहन करें दिवाली की पूजा इस दिपावली को दिव्य दिपावली बनाने के लिए क्या है वास्तु की खास नियम आपको दिपावली पर धे सारे लोगों से मिलना है, अट्राक्टिव और अच्छी स्किन के लिए क्या करना है जानेंगे दिपावली का तेवहार है, बहुत सारे छोटी छोटी बाते ही जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए वो बाते जो आपको पता भी नहीं और मैं आपके जहन में डालने वाली हो, लेकिन इससे पहले आज खास आज क्या करें ये बताती हो, आज छोटी दिपावली है, छोटी दिपावली देश भर में नरक चतुरदशी, काली चौदस, हनुमान जयनती और रूप चतुरदशी के नाम से मनाई जाती है, पहले जान लेते हैं कि छोटी दिपावली मनाने के लिए क्या खास करें आज, आज जुरूप चतुरदशी भी है, तो शान की पूचा से पहले अपनी बोडी पर चंदन का लेप लगाएं, उसके बाद नहाया जाता है, भगवान कृष्ण की उप पूजा के लिए चान्दी के सिक्के खरीब लीजें, आपको कल क्या खास करना है, कैसे चीजों को बगलना है आपको बताती हूँ, लेकिन इससे पहले कुछ खास बातें जो आपको ध्यान में होना बहुत जरूरी है, दिपावली हो या इसके बाद आपको भी भी पूजा क करते हैं, कुछ खास बातें आपको हमेशा घ्यान में रखती चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया जाता तो घर्मी नेक्टिविटी आ जाती है, साथ ही मालक्षमी के साथ बाकी की देवी देवता आपसे नाराज हो जाते हैं, कौन सी है वो बाते जिनका रखना है आपक को खास खयार चलिए जान लेते हैं, देवी देवताओं के सामने फ्रज्वलित किया गया दिया कभी भी नहीं बुझाना है, खुद नहीं बुझाना है, कमल को पांच और बिलपत्र को दस और तुलसी को ग्यारा दिन तक शुद करके पूजा में इस्तमाल किया जा सकता है, पंचामरत में अगर सब चीज़े ना हो सकें तो सिरफ दूट से स्नान कराकर भी पंचामरत के फल मिल जाते हैं, अच्छा पिगलावा घी और पतला चंदन देवी देवताओं को ना चाहिए, दिये को दिये से नहीं जलाना चाहिए, ऐसे करने से प्रोस्पेरिटी खपने ह और बिमारियां घर में एंट्री करने लगती हैं, दिये को दक्षिना मुख ना रखें, साउट फेसिंग नहीं रखें, ऐसा शुब नहीं माना चाहिए, देवी के बाएं और दाएं तरफ एक एक दिया जरूर रखें, दीपक से अगरवत्ती जलाना भी घर में सिपें मगर अंगूठे को इस्तमान नहीं किया करें, एक और बड़ी खास बात है, ऐसे थोई ना कि दिपावली पर सबको ब्राइट कला पहने चाहिए, या सबको पेस्टल कला पहने चाहिए, मैंने भी हो सकता है दिपावली की पूचा के लिए कुछ खास कपड़ों की त बल्दी एट्राक्ट करेंगे, यह आपको बताऊंगी पर इससे पहले श्री अंतर की खास पूचा, आप श्री अंतर की पूजा की बहुत इंपॉटन्स बानी जाती है, यह माना जाता है कि श्री अंतर को अपनाने से लाइफ में किसी भी आपको सुप की कमी नहीं होती, प की पूजा कैसे करें, कैसे स्थापित करें, आज के दिन धन कुबेर आपके घर में कैसे आ सकते हैं यह बताती है, श्री अंतर इसली माकित में वेलबर होते हैं, आप श्री अंतर को लेकर आएं और रेक कलर के कपड़े पर रखें, पंचामरित यानिकी मिल्क, करड, शेहद जी और शकर को मिला कर उसको स्थमान कराऊं, इसके बार गंगा जल डालकर उसको पवित्र करें, श्री अंतर की पूझा, लाल चन्न, लाल फूल, अभील, महंदी, गूळी और अक्षट से करें, अक्षट यानिकी सावुच्छाबल, श्री अंतर की सामने लक्ष्भी मंत्र शी सुक्त का कोई भी आसान श्लोक का पाथ करे अगर आपको नहीं पता तो गूगल पे इजरी मिल जाते हैं आप सुन भी सकते हैं जाने अंजाने हुई गलती के लिए श्रमा मांगे और माता लक्ष्मी का ध्यान करें सुक्ष, स्वाभाग्य और सम्रद्धी की कामना करें और यकीन मानें कि ऐसा करने से ये हो भी जाएगा दिपावली हो जाए शुब दिपावली इसकी कुछ नियम है मैं आपको वास्तु की कुछ ऐसे नियमों के बार में बताऊंगी लेकिन इससे पहले किस कलर की कपड़े पहन के पूझा करनी है ये जानते हैं आप अपनी राशी की हिसाब से ये जान लीजिए कि आपकी लाइफ में अगर आपको सुख चाहिए तो प्रिसाइस उपाई किया करें तो आपको अगर परिशानी आ रही है कोई दिक्कत आ रहे है तो दिपावली की पूझा तो आपने करनी है तेकिन किस कलर की कपड़े पहन कर करनी है ये भी बहुत इंपाक्ट मारता है क्योंकि फाइनली कलर थेरपी इंसान पर बहुत जादा अच्छे से काम करती है ताकि पूरे साल आपके घर में पैसा रहे बताती है जैसे की मेश राशी वाले लोगों को पूरे साल खर्चे से बचने के लिए रेड कलर के कपड़े में नागल में पेटना चाहिए आप इसे घर की अलमारी में रख देना चाहिए और विपावली पर इनको किस कलर के कपड़े पेहने चाहिए इनको कोरल रेड रेड के टोन पेहने चाहिए दुश्व राशी के लोगों को भी कुछ खास करना चाहिए आप लोगों को फनांचिल डिफिकल्टिस को धूर करने के लिए माय रक्षमी के मंदिर में शाम को एक नाजल चड़ाना है और आपको किस कलर की कपड़े पेहने आपको एमरेल्ड ग्रीम यानि की ग्रीम कलर के कपड़े पेहने मिच्चुन राशी वाले लोगों को क्या करना है आपको ऐसा पानी की तरह ना भहे ना खच्छो इसे बच्चने के लिए आपको कमल चो कमल का फूल आता है उसकी भी पूजा करनी है और पूजा के बाद इस कमल के फूल को रेट कपड़े में रख देना है अब इसे पुजोरी में या पैसे रखने में जो कपड़े रख तीछे रही बात आपके लखी कपड़ों की आपको रोज रेड कलर के कपड़े या पूल वाइट कलर के कपड़े पहन के पूजा करनी चाहिए अब हम बात करेंगे कैंसेरियंस की करकराशी वाले लोगों की आप किसी डॉब को सरसों के तेल का पराथा किलाए अगर अचानक financial gains करना चाहते हैं तो आज पंच मुखी five sides वाला दीपर चलाए इसे people के पेड़ के नीचे रखाई है अब आपके लखी कलर की भी तो बात करी है आप ruby red या dim white न ओफ white कलर के कपड़े पहन कर पूजा कीजिए ताकि मालक्षमी वो आप से आकरशित अब मैं आपको बताने वाली हूँ लियोस के बारे में सिंग राशी वाले लोगों के बारे में आप लोगों ने अगर मालक्षमी को घर पे बुलाना ही है तो में गूट पर एक दिया जरूर रखना है अब दिया आपको अगली सुभा जलता वागर दिखे तो समझे कि बहुत जल्डा आपको financial growth होने वाली है अगर ना दिखे तो दुबारा जला दिजेगा इसमें क्या बात है लेकिन अगर बड़ा दिया लेंगे और दर्वाजे के left side पर रखेंगे तो देखेगा क्या कमान होता है और आपको किस कलर की कपड़े पहनने है पहले एमरेंड ग्रीन यानिकी bottle green bright green कलर की कपड़े पहनने है तनिया राशी वाले लोगों की बात करते हैं वर्गो उसकी बात करते हैं आप लोगों को शुप दिबावली के लिए धापी दिपावली के लिए पीने चंदन और गुलाब के पानी का पेस्ट बनाना है इस पेस्ट की इसकी तरह इस्तमाल करते हुए कमल कमल का जो फूल होता है उसके तने में आपको ये मंत्र लिखना है मंत्र है ओम, ब्रींग, ब्रस्पताय, नमहा ये करने के बाद आपको इसको पूजा में इस्तमाल करना है इससे आपकी लाइफ की सारे रुकावते दूर हो जाएंगी और किस कलर के कपड़े पहने हैं आपको? आपको सीमिंट कलर, यानि कि जैसे ग्रे कलर के कपड़े मैंने पहने हैं ऐसे सीमेंट कलर के कपड़े पहने या फें मिल्की वाइट इल्कुल बॉर्इट वाइट कलर के कपड़े पहने तो लई राशी के लोग लिबूर्ट आपको क्या करना है बहुत excellent आपनी economic growth के लिए आपको दक्षिरावर्थी शंक की पूचा करनी है और इसे अपनी money place जहाँ भी पैसा जूलरी रखते हैं वहाँ पे रख देनी है किस कलर के कपड़े पहने आप pink या बिल्कुर blood red, coral red कलर के कपड़े पहन सकते हैं अब हम विष्टिक राशी की बात करेंगे, स्कॉट पिंस की बात करेंगे अगर आपको फटा फट सक्सेस चाहिए तो शाम को मंदिर चाहें मंदिर में मा लक्ष्मी को सुगंदित अर्पित करें अगरबती मतलब खुश्बुदार अगरबती वहां पर जला करानी है तिपावली फूजा पर किस कलर के आपको कपड़े पहने हैं आपको golden yellow कलर की कपड़े पहने हैं धनु राशी, Sagittarians की बात करते हैं Financial game के लिए आपको पान के पत्ते पर एक छोटा सा मंत्र लिखना है मंत्र क्या हैं लिखी फटफट, मंत्र हैं श्वींग इस मंत्र को आपको सिंदूर से लिखना है अब इस पान के पत्ते को घर की अल्मारी में रखती चे आपको दिपावली पूजा पर किस कलर की कपड़े पहने हैं तो पूजा के बाद चंदन, कुम-कुम, हुलाब जल से बना तिलक माथे पर लगाना है और ये चीज आपको लगातार 44 देज तक कॉंटिनू रखनी है अब आप पूचेंगे किस कलर की कपड़े पहने मैं आपको बताती हूं कि आपको पिंक या ब्लू, एनी टोन अफ ब्लू की कपड़े आप पहन सकते हैं कुम्राशी की बात करते हैं अगर आपके उपर लोन्स है यहां आपको लगता है कि लिक्विट कैश की शौटेश रहती है तो गनेश जी को हाली की गाठों वाली एक माला पूजा करते समय पहना है माला तो आप खुरी बना सकते हैं पूजा के बाद इस माला को ग्रीन कपड़े में लपेट कर घर के सबसे शुदिसे में रख दे मैं आपको बताओं तो आप नौर्थ में रख दे या अपने घर में कैश बॉक्स में रखते अब आप कहेंगे हम किस कलर के कपड़े पहने आप बिल्कुल डल ग्रीन कलर के कपड़े पहने नीम राशी के लोग पाइसन्स अगर आप अपनी इक्नामिक पोजिशन से खुश नहीं है तो क्या करें नारियल की हाज शेल में एक दिया रखे खाली नारियल के शेल में दिया रखे अब इस शेल को मालक्षमी के सामने रख देने से पूरी रात वहीं पे चलते छोड़ देने से आपकी घर मालक्षमी का वास होगा किस कलर की कपड़े पहने आप कोरल रेट कलर की कपड़े पहनिए क्या आप श्रीयंत्र की पूजा करते हैं? आपकी घर में भी श्रीयंत्र नहीं है? ओ, आप जरूर ले आए क्योंकि मैं आपको कुछ खास तरीके बताऊंगी श्रीयंत्र की पूजा के जिससे आपकी लाइफ में समीन आस्मान का फरका सकता है पस आपको पता होना चाहिए कि करना क्या है लेकिन इससे पहले कुछ और खास बाते हैं जिनका ध्यान आपको धिपावली पर रखना है चली वो बाते पर आपको बताते हैं आजकर जब आप घर से भार निकलते हैं तो देखते हैं कि चौराहों पर क्या-क्या कुछ-कुछ पढ़ा रहता है ऐसे में शाम के समय नेगिटिविटी बहुत स्ट्रॉंग हो जाते हैं कुछ खास चीज़े हैं जिनका आपको ध्यान देना चाहिए पर इससे पहले दिपावली और वास्तु के कनेक्शन की बात करते हैं इस दिपावली को हैपी दिपावली बनाने के लिए वास्तु के कुछ खास नियम है कुछ खास नियमों को अगर आप अपनाते हैं लाइफ में आपलिकेबिल करते हैं तो आपकी दिपावली हो जाएगी शुब दिपावली क्योंकि मालक्ष में आपकी घर आएंगी भी और आपकी घर में खुश्यां बिखे रिएंगी तो कौन से हैं वो वास्तू के नियम चलिए बता दें सबसे पहले तो घर एकदम साफ रहना चाहिए और कबाड एकदम नहीं रखे पुरानी या रोकीवी घरियां पैसे को आने से रोकती है इसलिए इसको घर से बाहर निकाले या उसके सेल और स्टाट चेंज कराए अच्छा किती बार होता है कि घर में पुराने कपड़े डंप किये वे पड़े रहते हैं ऐसे में नहीं रखे आप पुराने कपड़े गरीबों को बार चकते हैं और एक बात घर के आगे या नौर्ट साइट की तरफ अगर गड़ा है तो उससे भरवा दिजे ताकि पैसों का लॉस ना हो और घर के में गेट अगर साउथ में है तो पिरमिड या लक्षमी जी और गनेश जी की तस्वीर आप लगा सकते हैं और घर का gate अगर आवाज करता है तो इसका मतलब घर में चिक चिक होगी तो दर्वाजे की joint में और या पर जो जगा आवाज करती है वहाँ पर थोड़ा सो oil डाल दीजे घर के दर्वाजे और खिड़कियों पर सरसो का तेल लगा कर उन पर स्वास्तिक का चिन बनाए या फिर शुबलाव लिखे अगर आपके घर में टीवी और फ्रिज नौथ या इस दारेक्शन की ओर मूँ करके लगाते हैं तो बेटर रहेगा इससे आपकी electronics बेटर और लॉंग लाइफ तक चलेगे वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का छोटे से ब्रेक के बार आपको बताती हूँ कि ग्रहों को कैसे ठीक करना है खास हनुमान जियनती के बाद आपका स्वागत है आज रूप चतरदशी भी है रूप चतरदशी यानि की आपको कुदरत ने कुछ-कुछ दिन ऐसे दिये जब आप अपनी बोडी पर ध्यान दे अपनी physical appearance को celebrate करें तो आज की beauty tips आपको जरूर करनी है कुछ और खास चीज़े भी मैं आपको बताऊंगी रूप चतरदशी पर special चापको करनी ही करनी है ताकि आप और रूप वान हो और attractive हो जरूरी नहीं है कि females के लिए attractive दिखना जरूरी है males को भी attractive होना चाहिए पच्छों को भी attractive होना चाहिए और मैं तो आपको natural चीज़े बताती हूँ ना आज इस बारे में भी details से बात करेंगे लेकि दिपावली पर आज और कल दिया जलाते समय कि मंत्रों का जाप करें यह बताती है मैं मंत्र आपको बता रही हूँ मंत्र लिखिए शुबं करोती कल्यानम अरवग्यम धन संपदाम शत्रु बुद्धी विनाशाय दीपक जोती नमस्तते इस मंत्र को आप आज और कल दिया जलाते समय इसके बाद जाप करें मंत्र को कम से कम आपको 11 बार जाप करना है मंत्र का जाप करते समय अपना ध्यान इदर उदर ना भटकने दे इसे फाइदा क्या होगा? इसे घर से नेगिटिव एनरजी दूर होती है घर परिवार से रोग बिमारियां दूर होती है एंबायरमेंट को सात्विक बनाता है जिससे नेगिटिव एनरजी बार की आपकी लाइफ पर इफेक्ट नहीं करती परिशानिया नहीं लाती और अगर जो परिशानिया हैं उसे दूर करती है अगर बच्चे इस मंदर का उचारण करें तो उनकी मेमरी शाफ होती है साथ ही मंत उनकी स्पीच को और जादा क्लियर करता है उनके शब्दों की प्रनसियेशन को ठीक करता है जैसे मैंने आपको शो की स्टार्टिंग में बताया था कि आज हनुमान जंती भी है मैं तो आपको नहीं बूलने दोंगी क्योंकि आपको अंदाजा भी नहीं है कि आप इस दिन अगर कुछ खास उपाय करते हैं तो आपकी लाइफ कैसे चेंज हो सकती है इस बार में बात करेंगे लेकिन आज रूप चतुरदशी भी है आप और अट्राक्टिव हो सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना है चलिए बताती हूं आज रूप चतुरदशी है और हर आदनी को अपने स्पेशल तरीके से अगर अट्राक्टिव दिखना है अपनी पावर्स बढ़ानी है तो आपको क्या करना है आपको घर के अंदर शीशे के सामने ये रमिडी करनी है ताकि मिरर से इसका इफ्ट डबल हो सके मैं आपको आपकी राशी से बताऊंगी कि आपको चेहरे पर बॉडी पर क्या लगाना है ताकि आप और अठ्राक्टिव व्यक्तिद whackे मालिक हो सके तो नेश राशी के लोग लाल टमातर का इस्तमाल करें चेहरे पर विश्चिब राशी के लोग ड़ी करड का इस्तमाल करें ये आपको मन्दर में करना है या फिर शीशे के सामने करना है मित्रुन राशी के लोग क्या करें? आप लोग पालक और हनी का पेस्ट बनाकर अपने चेहरे पर इस्तमाल करें कर्क राशी के लोग कच्छे दूद को थोड़ी देर मा के आगे रखी और फिर इसका चेहरे पर इस्तमाल करें सिंग राशी के लोग मसूर की दाल का पैक लगाएं और देखें कि रूप चतरदशी आप के लिए क्या कमाल करती है कनिया राशी के लोग तुलसी के बक्तों का इस्तेमाल करें लेकिन साथ में थोड़ा सा नीम भी मिला सकते हैं तुला राशी के लोग लिबिन्स क्या करें आप लोग रोज असेंशल ओईल और दही का इस्तमाल करें और अपने आपको और अट्राक्टिव बनाईए व्रिच्षिक राशी के लोग चंदन पाउडर और साथ में थोड़ा सा चकुंदर इस्तमाल करें और देखिए आपकी पस्नारिक्री कितनी अट्राक्टिव होती है धनु राशी के लोग यानि की साजिटेरिन्स केसर का इस्तमाल करें आज पैक बनाने के लिए या गंड़ा जल केसर को चेहरे पे लगाए और देखिए कमाल मकर राशी के लोग आप लोग जोग के साथ में थोड़ा सा कच्छा दूद मिलाकर चेहरे पर लगाकर बौड़ी पर लगाकर स्क्रप कीजिए और देखिए रूप चक्रदशी क्या कमाल करते हैं आपके लिए अक्वेरिंस कुम राशी के लोग आप लोग सर्सों का तेल बौड़ी पर लगाए और चेहरे पर आप थोड़े से कपूर के साथ तिल का तेल और साथ में कच्छा दूद मिलाकर चेहरे पर लगाए एक ड्रॉप तेल की और इतना सा कपूर अब मैं आपको बताती हूँ मीम राशी के लोग क्या करें आप लोग बेसन और साथ में थोड़ी सी कच्छी हल्दी जो अद्रग जैसे होती है उसको ग्रेट करकर चेहरे पर पाक लगाए और देखिए रूप चत्रदशी आपकी काया पलेट देगी दिपावली के लिए आपको क्या पूजा की समगरी चाहिए ये लिस्त आपको आज ही देदेती हूँ पर इस से पहले हनुमान जनती क्या क्या चीजें आपकी दूर कर सकती है बताती हूँ अगर आपके अंदर confidence की कमी है अगर आपके काम दीरे-दीरे बनते हैं अगर लोग आपके respect नहीं करते आपने courage नहीं है, strength नहीं है यह उपाइस जरूर कीचे क्या करें हैं? शाम से पहले people के पेड़ के नीचे जाएं अगर आपको 11 पत्ते आपको people के पेड़ के तोड़ने है हर पत्ते के उपर राम लिखना है चंदन से इसकी माला बनानी है और हनुमान जी को चरा देनी है आपके blood से related problem हो brother से problem हो property related issues हो, solve हो जाने है चलिए आपको बताती हूँ कि पूजा के क्या-क्या समान की list आपको prepare करके रखने है मालक्षमी के पूजन के लिए आपको केसर, रॉली, चावल, पान का पत्ता, सुपारी, fruit, फल, साथ में आपको थोड़े से फूल, दूद, खील, पताशे, सिंदूर, ड्राइफ्रूट, हन, मिठाईया, करड, गंगाजल, धूप, अगरबत्ती, दीपक, कॉटन, कलावा, नार्य, और तांबे का कलश आज ही रख लेना है ताकि कल की पूजा के लिए आपको कुछ मेने के लिए न जाना पड़े, भूनना न पड़े और फिर कल की पूजा में मालक्ष्मी की आप जितने मन से तयारी करेंगे याद रखेगा कि कुद्रत तो भाव से ही चलती है आपका भाव अच्छा होगा तो मालक्ष्मी अपने आप खिची आएंगी आज के लिए मैं आपसे इतनी बात करूँगी लेकिन इतनी सी बात आपकी जिन्दगी बदल सकती है यह उपाई सिरफ सुनने नहीं है इनको करना है और फर्क महसूस करना है लेकिन आज की बात तो इतनी ही कल दिपावली है हम सब इस दिवार को मनाते हैं लेकिन ये मा लक्षमी का पर आपको माला माल कैसे करेगा ये आपको कल बताऊंगी तो ध्यान रखेगा शाम के समय बहुत ध्यान देना है प्रेग्निंट लेडीज अगर आपके सरकल में आपके जान पर चान में आसपस हैं उन्हें इंफॉर्म करना है और साथ साथ प्रिटेक्शन करनी है दिये जलाने है मैंने आपको मंत्र भी बताया ये सारी चीजें करनी है ये आपी के लिए तो है तो चले कर मुलते हैं खूब मज़े कीजी शुद्य पादली